अस्सलाम वालेकुम guys, welcome to my channel. So guys, आज मैं आपको इस बिस्तर को बनाना बता रही हूँ, तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देखिए, इसको बनाने के लिए जस्ट मैंने सिंपल से जो कि हम कपड़े सिलने का धागा होता है उसी का यूज़ कर रहे हैं। सो अगर आपके पास एंकर का या लत्ती का धागा नहीं है तो भी आप इस डिज़ाइन को बहुत ही आसानी से बना सकते हैं। तो जस्ट आपको सिंपल से जो कपड़े सिलने वाला धागा होता है उसी को छः फोल्ड सात फोल्ड कर लेना है और उसी से बनाना है। और जस्ट हमें रनिंग स्टिचिंग करना है। देखिए कितने ही आसान तरीके से डिज़ाइन बनकर तैयार होगा और देखने में बहुत ही खूबसूरत लगेगा। इससे आप अपने बच्चे का बिस्तर बना सकते हैं, बहुत ही खूबसूरत लुक आएगा। या फिर अगर आप चाहें तो इससे पूरा का पूरा कुशन कवर बना सकते हैं, वो भी बहुत अच्छा लगेगा देखने में। किस तरीके से हम छोटे-छोटे से रनिंग स्टिचिंग कर रहे हैं बैक टू बैक, इसी तरीके से हमें रनिंग स्टिचिंग करना है। आजकल गाइस मैं इस तरीके के ही वीडियो अपलोड कर रही हूँ जो कि बनाना बहुत ही आसान है। इसमें जस्ट आपको रनिंग स्टिचिंग करना है और सिंपल सिंपल से लेज़ी डेजी बनाकर आप बहुत खूबसूरत खूबसूरत बिस्तर बना सकते हैं। सो इस डिज़ाइन को भी ज़रूर देखिएगा और अपने दोस्तों और रिश्तेदारों को भी ज़रूर शेयर कीजिएगा ताकि वो भी इस तरीके के भी डिज़ाइन बना सकें, क्योंकि इन्हें बनाना बहुत ही आसान होता है और देखने में ये बहुत ज़्यादा अच्छे लगते हैं। सो देखिए कितना ही सिंपल तरीके से बन जाएगा। सो मेरे चैनल पे इस तरीके की और वीडियो ज़रूर देखिएगा विज़िट करके। सो देखिए अब हम फ्लावर बनाएंगे और देखिए इसे खाँचना भी कितना आसान है। जस्ट आपको क्रॉस बनाना है, आपको खाँचने के लिए भी कोई मेहनत नहीं करना है। और देखिए इस तरीके से हमने एंकर का धागा लिया है डबल शेडेड और उसी से हम इस तरीके से लेज़ी डेजी बनाते जा रहे हैं। सो ज़रूर आप भी बनाइएगा गाइस और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको ये डिज़ाइन कैसे लग रहे हैं। और मुझे ये भी आप कमेंट कर सकते हैं कि आप और किस तरीके के डिज़ाइन देखना चाहते हैं। मैं कोशिश करूँगी कि आपको उस तरीके के भी डिज़ाइन अपलोड कर सकूँ। सो ज़रूर से ज़रूर मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा इस तरीके की और वीडियो देखने के लिए, और साथ में बने बेल के आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा जिससे आपको मेरी वीडियो की नोटिफिकेशन भी मिलती रहे। सो गाइस इस तरीके के और वीडियो मेरे चैनल पे देखते रहिएगा। I hope आपको ये वीडियो पसंद आएगा। सो गाइस फिर मिलेंगे अगले वीडियो में। अल्लाह हाफिज़, दुआओं में याद रखिएगा।